हरियाणा में मानसून के 15 अगस्त को 45 दिन पूरे हो गए। सीजन में अभी तक नॉर्मल 266.5 मिलीमीटर से 30 फीसदी ज्यादा यानी 347.2 मिलीमीटर बारिश हो चुकी है। हिसार के साथ लगते जिलों को छोड़कर पूरे प्रदेश में इस बार अच्छी बारिश हुई है। हालांकि अगस्त के शुरुआती 14 दिन में प्रदेश में बारिश सामान्य से 53 फीसदी कम हुई है, जिसकी वजह से बिजली की डिमांड बढ़ी है। वहीं अगले टू सप्ताह की बात करें तो 20 अगस्त के बाद बारिश होने के आसार हैं। कुछ इलाकों में बादल छाए रहने के साथ बूंदाबांदी की संभावना है। बता दें कि 1 जुलाई को मानसून की शुरुआत हुई थी। 15 जुलाई तक झमाझम बादल बरसे। मानसून सीजन में इस बार सबसे ज्यादा बारिश जीटी बेल्ट के जिलों में देखने को मिली। यमुनानगर में सर्वाधिक नौ सौ उनसठ मिलीमीटर बारिश हुई है, जो नॉर्मल 559.3 मिलीमीटर से बासठ फीसदी ज्यादा है। पंचकूला, कुरुक्षेत्र, अंबाला और सोनीपत में भी इंद्रदेव खूब मेहरबान दिखे। बारिश की वजह से कई जिले बाढ़ की भी चपेट में आ गए थे। हरियाणा में मानसून सीजन के दौरान सबसे कम बारिश हिसार जोन में हुई है। यहां हिसार में नॉर्मल 200.8 मिलीमीटर से 41 फीसदी कम 117.9 मिलीमीटर बारिश ही हुई है। फतेहाबाद में 173.2 से 23 फीसदी कम 132.6 मिलीमीटर, भिवानी में 194.2 से 1 फीसदी कम 193.1 मिलीमीटर, जींद में 253.5 से 26 फीसदी कम 188.2 मिलीमीटर बारिश अभी तक हुई है। रोहतक जिले में भी 302.7 से 6 फीसदी कम 286 मिलीमीटर पानी बरसा है। प्रदेश के अन्य जिलों में नॉर्मल से 10 से लेकर 70 ज्यादा बारिश हुई है।